हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 7 का गणित का जो फाइनल एग्जाम आप लोगों का चल रहा है और कल आप लोगों का फाइनल एग्जाम होने वाला है, तो इसके लिए हम मॉडल सेट 5 लेकर आए हैं। इसके पहले भी 4 मॉडल सेट आपके चैनल पे अपलोड कर दिया गया है। यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसको जाकर देखिए। और सभी टाइप के सवालों को डिस्कस किया गया है। सवाल आप लोगों का उसी टाइप से पूछा जाएगा, भले ही थोड़ा बहुत आपको चेंजिंग देखने को मिल सकता है, हो सकता है कि नंबर सीधा उधर कर दे, लेकिन बहुत सा सवाल जो है आप लोगों का सेम टू सेम आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, सभी वीडियो आपको देखना चाहिए। 5 वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड कर दिया गया है, तो पांचों वीडियो को अच्छे से देखिए, एक बार देखिए, दो बार देखिए, अच्छा एग्जाम जाएगा आप लोगों का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब वाला जो बटन है जो नीचे लिखा गया है ब्लैक कलर का, उसको सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर नहीं जाएगा और जिससे आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके लिए कोई वीडियो बना भी है या नहीं बना है। तो आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आप पहला सवाल जो है आप लोगों का दिया गया कि एक विद्यालय में 25 बच्चों की आयु निम्न है। ठीक है, तो इस तरह से 25 बच्चों की जो आयु है, जो उसकी एज है, वो आपको दिया गया है। तो मैंने ये सवाल लिया, हो सकता है आपको एग्जाम में यही सवाल मिल जाए सेम टू सेम, या हो सकता है दूसरा सवाल मिल जाए। तो दूसरा सवाल मिलेगा तो क्या आप उसको छोड़कर आओगे? नहीं, छोड़कर नहीं आना है, बिल्कुल इसी प्रकार से बना कर आना है, जैसे हम बताएंगे वैसे आप लोगों को बनाना है। ठीक है, तो इसको समझ लीजिए किस प्रकार से बनेगा यह सवाल। तो इस तरह से दिया जाएगा, कह रहा है निम्न आंकड़ों का मिलान चिन्ह प्रयोग करते हुए सारणीबद्ध कीजिए, यानी मिलान चिन्ह वाला सारणी बनाना है, पहला सवाल। दूसरा, 16 वर्ष से आयु के बच्चों की संख्या और सारणी में कितने बच्चों की आयु सबसे अधिक है। ठीक है, तो ये सवाल हो गया। सबसे पहले हम लोग मिलान चिन्ह को किस प्रकार से बनाते हैं, तो सबसे एक तरफ आयु लिखिएगा, एक तरफ मिलान चिन्ह लिखिएगा, एक तरफ बारंबारता लिखिएगा, यानी जिस चीज़ का डाटा दिया जाता है उसको लिख लीजिएगा, उसके बाद मिलान चिन्ह लिखिएगा, उसके बाद बारंबारता लिखिएगा। ठीक है, इतना लिखने के बाद आप जो देखिएगा इसमें सबसे छोटा कौन है, इसमें इस जो डाटा आपको दिया गया है इसमें सबसे छोटा कौन है, तो सबसे छोटा हमने देखा कि 14 है। तो 14 को देखिए, 14 कितनी बार है, एक यहाँ है, दो यहाँ है, तीन यहाँ है, तो 3 और एक 4। ठीक है, 4 बार आया है 14 आपका, तो हमने यहाँ से 14 लिखा, मिलान चिन्ह में 1 2 3 4 लाइन खींचा और यहाँ पे 4 लिख दिया बारंबारता में, इस प्रकार से बनाना है। उसके बाद है हमारा 15, यहाँ पे देखेंगे हम लोग 15 कितनी बार आए, तो 15 को जब आप काउंट करोगे यहाँ पे तो 15 आपका आया है <clears throat> 5 3 8 बार। तो 5 कैसे लिखेंगे, 1 2 3 4 और क्रॉस लाइन खींचेंगे, 5 हो जाएगा, 1 2 3, 5 या 3 8, यहाँ पे हम 8 लिख देंगे। उसी प्रकार से 16 को जब वहाँ पे आप काउंट करोगे तो 10 बार आया है, तो 1 2 3 4 5 और फिर 1 2 3 4 5, तो 5 और 5 मिलाकर कितना हो जाएगा, 10, तो हम यहाँ पे 10 लिख देंगे। ठीक है, इस प्रकार से आपका हो जाएगा। अगर हम बात करें 17 कितनी बार आया, तो 17 जो है पूरे में 3 बार आया है, तो 3 बार जब इनको टोटल जोड़ेगा तो वो 25 हो जाएगा, और आपसे कहा भी था कि इन 25 आयु की आया है, तो यहाँ पे टोटल मिल जाएगा आपका, 25 आ गया। अब जो भी सवाल आपसे पूछा गया था उन सवालों का जवाब हम बारी बारी से देंगे। ठीक है, तो ये आपका चार्ट बनकर तैयार हो जाएगा। इसी प्रकार से आप लोगों को एग्जाम में भी आपको चार्ट बनाने के लिए आएगा, तो आप लोग चार्ट बना लीजिएगा। इसको हम लोग मिलान चिन्ह चार्ट कहते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आप लोगों से पूछा था कि 16 वर्ष से अधिक आयु वाले बच्चों की संख्या कितनी है, तो तीन है। क्यों तीन है मैंने आपको बता दिया। उसके बाद सारणी में तीन बच्चों की आयु सबसे अधिक है जो सत्रह वर्ष है, तो सत्रह वर्ष वाले बच्चों की आयु सबसे अधिक है जो कितनी है, इसकी बारंबारता तीन है तो तीन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को बताना चाहता हूँ मैं, एक सवाल आपका एग्जाम में आ सकता है, इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए। कुछ शहरों में पाए गए सरकारी स्कूलों की संख्या निम्न प्रकार है, यानी कि कुछ शहर दिया गया है उसमें कह रहा है कि आप लोगों का सरकारी स्कूल जो है संख्या इस प्रकार से है। आपको यहाँ पे दे दिया गया है, शहर है, दिल्ली है, मुंबई है, कलकत्ता है, पटना है, रांची है। स्कूलों की संख्या पैंतीस है, पचास है, पैंतालीस है, पंद्रह है, बीस है। आपको कहेगा कि लड़कों को जो है निम्न चीज जो है लड्डू पसंद है, तो यहाँ पे दे देगा राजू, मोहन, सोहन, और कोई भी नाम दे देगा, कहेगा इसको, इसको जो है गुलाब जामुन पसंद है, इसको जो है रसगुल्ला पसंद है, इसको जो है पेड़ा पसंद है, इसको जो है ये पसंद है। तो डाटा कुछ भी हो, हमको उससे क्या मतलब है। डाटा आप जो दो, आप हमें क्या बोल रहे हो, वो आप हमें बोल रहे हो डंडा आलेख बनाने के लिए, तो हमें मतलब है कि डंडा आलेख बनाया कैसे जाता है। हम डंडा आलेख को बनाना सीखेंगे, आप दे क्या रहे हैं उससे हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो चलिए बनेगा कैसे उसको देख लेते हैं, डंडा आलेख कैसे बनाएंगे। तो जो आपको दिया जाता है, जैसे शहर है और स्कूलों की संख्या, जो नंबर्स होता है ना, नंबर्स, नंबर्स को आपको जो है किनारे में लिखना है, इस तरह से लिखना है। देखिए नंबर्स को आपको इस प्रकार से लिखना है, जैसे हमने नंबर्स को दो लकीर खींचे, हम दो लकीर खींचने के बाद नंबर्स को आपको इस साइड में रखेंगे और जो नामिंग नेमिंग होता है, नेमिंग को आपको इस तरफ लिखना होगा, ठीक है। जैसे हम लोग शहरों के नाम है तो शहरों का नाम हम लोगों ने नीचे लिखा है, ठीक है, और नंबर्स को हमने इस प्रकार से लिखा है। थोड़ा सा इसको और हम ये कर देते ताकि आप लोगों को दिखाई दे, ठीक है। इतना करने के बाद आप जैसे यहाँ पे कह रहा था कि दिल्ली, दिल्ली में कितना है, पैंतीस स्कूल है, तो हम यहाँ पे जो है आप लोग सबसे पहले देख लेना इसमें सबसे छोटी संख्या कितनी है, तो सबसे छोटी है पंद्रह और सबसे बड़ी कितनी है पचास। तो हम क्या करेंगे, दस दस का डिस्टेंस ले लेंगे, दस बीस तीस चालीस पचास का डिस्टेंस ले लिए। उसके बाद जैसे कि यहाँ पे है दिल्ली, दिल्ली में पैंतीस है तो आप यहाँ पे दिल्ली लिखोगे और ये कहाँ तक जा रहा है, पैंतीस तक जा रहा है, तो दस बीस तीस और पाँच पैंतीस, तो यहाँ पे आप पैंतीस तक खींच देना और उसके बाद फिर इस तरह से लकीर खींच करके इसको बना दीजिएगा। उसके बाद अगर हम मुंबई की बात करें तो मुंबई में आपका जो है ये आपका पचास है तो आप पचास तक ले जाओगे। उसके बाद अगर हम कोलकाता की बात करें पैंतालीस हो तो चालीस और पचास के बीच वाला हिस्सा जो होता है वो पैंतालीस का होता है, तो इस प्रकार से बनेगा। अगर हम पटना की बात करें तो पटना में बीस बोला है तो आप बीस तक जाओगे। उसके बाद जो भी नेक्स्ट है आपका रांची था यहाँ पे, तो रांची में आपका कितना है, बीस है, तो बीस तक जाओगे और ये पटना, पटना पंद्रह है तो यहाँ बीच में पंद्रह तक ले लोगे, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको बनाना है। तो ये जो सवाल जो हम आपको बताएं तो ये दंडा आलेख बनाने का तरीका है कि दंड आलेख किस प्रकार से बनाया जाता है। जो डाटा आपको दो ही डाटा दिया जाएगा, चाहे कोई भी डाटा दो दे, यहाँ पे दो डाटा दिया जाएगा। जो नंबरिंग वाला डाटा होगा उसको आप इस तरफ लिखोगे, इस तरफ खड़ा में लिखोगे, और जो नेमिंग वाला डाटा होता है उसको आप लोग नीचे लिखोगे और उसी का दंड आलेख बनाया जाता है और बनता किस प्रकार से इसको आप लोग देख लो, ठीक है। सेम आप लोगों का अगर एग्जाम में आ गया तो आप लोग बना लेना। अगर वहां पे दूसरा चार्ट दे देगा, कोई भी चार्ट दे सकता है, उससे मतलब नहीं है आपको, आपको सिर्फ इतना समझना है कि इसको बनाना कैसे है। तो मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं, आपको दो डाटा दिया जाएगा, पहला डाटा दूसरा डाटा, दो डाटा दिया जाएगा। जो नम-, नंबर वाला डाटा होता है उसको हम लोग खड़ा कर देते हैं और जो नेमिंग डाटा होता है उसको हम लोग नीचे करके उसको पिलर खड़ा करेंगे, ठीक है। पिलर किसका खड़ा होगा, नेमिंग डाटा का, ठीक है।
बात समझ में आ गई? चलो अब आते हैं नेक्स्ट सवाल पे। अब अगला सवाल देखिए क्या है हमारा, एक आयताकार कमरे का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्षेत्रफल जो आपका बहत्तर वर्ग मीटर दे दिया है, यदि उसकी लंबाई छः मीटर है तो चौड़ाई ज्ञात कीजिए। अब मान लीजिए आपका सवाल हमने ये वाला लिया, अगर दूसरा सवाल आ जाए तो नहीं बनाइएगा, सवाल सेम रहे, डाटा अगर चेंज हो जाए तो उससे आपको घबराना नहीं है, आप लोगों का जैसे जैसे वैसे बनाने का तरीका को समझिए। तो आयताकार कमरे की जो लंबाई छः मीटर दे दिया है, चौड़ाई अगर हमको निकालने बोला है तो उसको आप एक्स मान लीजिएगा, जो निकालने बोलेगा उसको एक्स मान लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आयताकार कमरे का जो क्षेत्रफल होता है वो लंबाई गुना चौड़ाई होता है, ठीक है, लंबाई गुना चौड़ाई। क्षेत्रफल आपको बहत्तर दिया, बहत्तर की तरफ रखिए, लंबाई छः है, छः लिखिए, चौड़ाई एक्स है तो एक्स लिख दीजिएगा। तो एक्स बराबर हो जाएगा बहत्तर बटा छः, छः कहाँ चला जाएगा बहत्तर के नीचे, छः से कट जाएगा ये आपका कितना बड़े बारह छः के बहत्तर, बारह बारह, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा बारह मीटर। तो यहाँ से आपका जो एक्स का आंसर आ गया बारह मीटर। अब आपको करना क्या है, आपको हम एक होमवर्क दिए हैं, इसका आंसर निकाल करके आप लोग कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए। एक आयत की लंबाई चौबीस मीटर है, चौड़ाई अठारह मीटर है, तो उसका क्षेत्रफल निकाल करके जल्दी से आप अपना आंसर को जो है कमेंट कर दीजिए। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। हंड्रेड लाइक का टारगेट रखें, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, घंटी के बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चला जाए। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ सकते हो, इस नंबर पे जब आप मैसेज करोगे nine seven nine eight zero five four zero one zero पे जब आप मैसेज करोगे तो आपको जो है एक लिंक मिलेगा, वहाँ से आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, या नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहाँ पे क्लिक करके भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। यानी व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने से क्या होगा, आपका जब Class 8 में जाओगे तो Class 8 में आपका बिल्कुल मुफ्त तैयारी कराया जाएगा, ठीक है, बिल्कुल फ्री में तैयारी होगा आप लोगों का, बिल्कुल भी घबराना नहीं है, एकदम मुफ्त में तैयारी होगा। तो आप लोग Class 8 में जब जाओगे तो फिर वहाँ पे आप लोग अच्छे प्रकार से पढ़ाई होगा, तो आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिए ग्रुप को। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.